नमस्कार साथियों, आज है 25 june और इस सेशन में the Hindu editorial का वोकेबलरी कवर करते हैं। तो चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। आइए देखते हैं आज का इम्पोर्टेंट वर्ड। तो फर्स्ट वर्ड है इनक्रेडिबल। इनक्रेडिबल की बात करें तो एक एडजेक्टिव है क्योंकि लास्ट में बी एल ई सफिक्स आ रहा है, जिसका मीनिंग होता है वेरी डिफिकल्ट टू बिलीव, यानी कि किसी चीज़ पे विश्वास करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो, मुश्किल हो, तो उसके लिए इनक्रेडिबल वर्ड यूज करेंगे। और इसका हिंदी मीनिंग की बात करें तो अविश्वसनीय इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अविश्वसनीय, मतलब कोई चीज़ क्या हो, अविश्वसनीय हो, जिस पे विश्वास करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो। सिनोनिम्स की बात करें तो सिनोनिम्स इनकंसीविएबल हो सकता है, अनबिलीवेबल हो सकता है, इम्प्लॉजिबल हो सकता है, इम्प्रोबेबल हो सकता है, या फिर अनथिंकेबल हो सकता है। ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, जिसका मतलब होता है अविश्वसनीय। वर्ड क्या है? इनक्रेडिबल, जिसका मतलब अविश्वसनीय होता है। चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड है मोज़ेइक। मोज़ेइक एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है a design made of a small piece of coloured stone और ग्लास सेट इन कंक्रीट और प्लास्टर, यानी कि प्लास्टर और कंक्रीट में एक छोटे, मतलब छोटे छोटे जो पीस होते हैं कलर्ड स्टोन के, उससे बनाया गया डिजाइन, तो उसको मोज़ेइक बोलेंगे। क्या बोलेंगे? मोज़ेइक बोलेंगे। मतलब एक, एक ऐसा डिजाइन जिसमें छोटे छोटे पत्थर, कलर्ड पत्थर का को क्या कर दिया गया है, कंक्रीट और प्लास्टर से बनाया गया है, तो उसको मोज़ेइक बोलेंगे, जिसका हिंदी मीनिंग पच्चीकारी हो सकता है। और सिनोनिम्स की बात करें तो पैचवर्क, टेसेलेशन या फिर मोटले, कॉलेज या मोन्टेज, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। पैचवर्क, टेसेलेशन, मोटले, कॉलेज या मोन्टेज, जिसका मतलब होता है पच्चीकारी। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है इथनिक। इथनिक एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है कनेक्टेड विद और belonging to a group of people that share a cultural tradition, यानी कि कि कोई चीज़ जो क्या हो, जुड़ा हुआ हो किससे, या, या बिलोंगिंग या संबंध रखता है to a group of people, मतलब ऐसे लोगों के समूह से जो क्या कर रहा है, एक कल्चरल ट्रेडिशन, यानी कि जो पहले का जो ट्रेडिशन होता है, कल्चरल ट्रेडिशन, परंपरा, उससे जुड़ा, उससे क्या हो, जुड़ा हुआ हो और उस शेयर कर रहे हैं उससे कोई चीज़। तो इथनिक मतलब संस्क-, सांस्कृतिक बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं? सांस्कृतिक, सभ्यता, ये सब वर्ड आप सुने होंगे। तो इथनिक मतलब सांस्कृतिक होता है। सिनोनिम्स की बात करें तो नेशनल, कल्चरल, ट्रेडिशनल, रेशियल या फिर नेटिव, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। वर्ड क्या है? इथनिक, जिसका मतलब होता है सांस्कृतिक। नेक्स्ट वर्ड है रिकम्पेंस। रिकम्पेंस एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है make amends to someone for loss और हार्म सफर्ड, यानी कि क्या करना कि अमेंड करना, ठीक है। जो किसी को हानि या क्षतिपूर्ति हुई है उसको क्या कर देना, अमेंड कर देना, ठीक है, यानी कि प्रतिपूर्ति करना। क्या करना, प्रतिपूर्ति करना या फिर मुआवजा देना, तो उसको रिकॉम्पेंस बोलते हैं। क्या बोलते हैं, रिकॉम्पेंस। जैसे किसी के साथ दुखद घटना घट जाती है तो सरकार उसको क्या देती है, मुआवजा देती है। जैसे बाढ़ पीड़ित एरिया में लोग जिसके घर वगैरह क्या होते हैं, डूब जाते हैं या टूट जाते हैं, तो उसको सरकार क्या करती है, रिकॉम्पेंस देती है, ठीक है। तो रिकॉम्पेंस मतलब क्या होता है, मुआवजा देना या प्रतिपूर्ति करना, ठीक है। सिनोनिम्स की बात करें तो कॉम्पनसेट हो सकता है, इंडेमनीफाई, रेम्बर्स, रिपे, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, जिसका मतलब होता है प्रतिपूर्ति करना। नेक्स्ट वर्ड है कंटिंजेंट। कंटिंजेंट की बात करें तो एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है a group of people representing a country और ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि लोगों का एक ऐसा समूह जो क्या कर रहा है कि पूरे एक देश और ऑर्गेनाइजेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, संबोधित कर रहा है, तो उसको हम लोग कंटिंजेंट बोलते हैं, जिसका मतलब होता है प्रतिनिधि दल। क्या होता है, प्रतिनिधि दल। जैसे ओलंपिक, क्रिकेट या कोई भी गेम जब खेलने हमारे देश की टीम जाती है तो वो क्या करती है, वो पूरी टीम मिलके अपने देश को रिप्रेजेंट करती है, ठीक है। किसको रिप्रेजेंट करती है, तो अपने देश को, तो उसको कंटिंजेंट बोलेंगे, ठीक है। सिनोनिम्स की बात करें तो सिनोनिम्स क्या हो सकता है, डेलीगेशन हो सकता है, बंच हो सकता है, कोटा हो सकता है, डिटैचमेंट हो सकता है, फिर स्क्वाड्रन हो सकता है। ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, जिसका मतलब होता है प्रतिनिधि दल। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है कर्टेल। कर्टेल एक वर्ब है और ये बहुत बार रिपीट भी हुआ है। अगर आपको इसका मीनिंग पता होगा तो वीडियो पॉज करके कमेंट सेक्शन में मीनिंग और सिनोनिम्स जरूर कमेंट कीजिएगा। चलिए डिस्कस करते हैं इसके मीनिंग को। तो मीनिंग इसका होता है टू रिड्यूस और रेस्ट्रिक्ट it, मतलब किसी चीज़ को क्या कर देना, रिड्यूस कर देना, कम कर देना, ठीक है, कम करना हिंदी मीनिंग हो जाएगा। और सिनोनिम्स की बात करें तो synonyms reduce, abbreviate, cut down, trim या रिट्रेंच, ये सब इसके सिनोनिम्स रहेंगे, जिसका मतलब होता है कम करना, किसी चीज़ को घटाना। नेक्स्ट वर्ड है बेडरॉक। बेडरॉक एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है refers to all the principle, idea और fact on which it is based. मतलब कोई प्रिंसिपल, आइडिया या फैक्ट जो क्या हो, किसी आधारित हो किसी चीज़ पे, तो उसको बेडरॉक बोलेंगे। क्या बोलेंगे, बेडरॉक बोलेंगे, जिसका हिंदी मीनिंग होता है आधारभूत तथ्य। सिनोनिम्स की बात करें तो सिनोनिम्स क्या हो सकता है, तो बेस हो सकता है, फाउंडेशन, ग्राउंड, बेसिक या सब स्ट्रक्चर, ये सब इसके सिनोनिम्स रहेंगे। बेस, फाउंडेशन, ग्राउंड, बेसिक या सब स्ट्रक्चर, क्या हो गया, सिनोनिम्स हो गया। इसका मतलब होता है आधारभूत तथ्य। नेक्स्ट वर्ड है ब्रेजन। ब्रेजन एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है ओपन एंड विदाउट सेम, मतलब कोई चीज़ क्या ओपन हो जो बिना शर्म का हो, यानी कि बेशर्म बोल सकते हैं, यानी कि इसका हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा, दूसरों की आलोचना की परवाह नहीं करने वाला। इसको किसी दूसरे की आलोचना यानी कि क्रिटिसिज्म का कोई परवाह नहीं है, उसको कोई भला बुरा कुछ भी बोले उसको घंटा भी फर्क नहीं पड़ने वाला है, उसको ब्रेजन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ब्रेजन, ठीक है।
इसका सिनोनिम्स क्या हो सकता है? तो बोल्ड हो सकता है, सेमलेस हो सकता है, ब्लैटेंट हो सकता है, इंसोलेंट या फिर बेयर फेस्ड। ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, बोल्ड, सेमलेस, ब्लैटेंट, इंसोलेंट या फिर बेयर फेस्ड। मतलब क्या होता है कि जो बेशर्म हो, जिसको किसी की मतलब कोई कुछ कह रहा है उसको उससे कोई परवाह नहीं है, परवाह नहीं है, उससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है मोडेस्ट। मोडेस्ट एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है रिलेटिवली मॉडरेट, लिमिटेड और स्मॉल। मतलब कोई चीज़ क्या हो, मॉडरेट हो, लिमिटेड हो और छोटा हो, तो मामूली इसको बोल सकते हैं। और सिनोनिम्स की बात करें तो synonyms moderate, fair, tolerable, meagre या फिर स्कैंटी बोल सकते हैं। क्या हो सकता है? मीएगर, स्कैंटी, टॉलरेबल, फेयर या मॉडरेट, ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए। वर्ड है मॉडेस्ट, इसका मतलब होता है मामूली। नेक्स्ट वर्ड है ड्विंडल। ड्विंडल की बात करें तो एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है to make something smaller, weaker और लेस इन नंबर। मतलब किसी चीज़ को छोटा, कमज़ोर और कम संख्या में बनाना, यानी कि घटन घटना इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। और सिनोनिम्स की बात करें तो डिक्रीज, रिड्यूस, डिमिनिश्ड, श्रिंक या फिर फॉल, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। और वर्ड क्या है? ड्विंडल, जिसका मतलब होता है घटना। तो I hope समझ में आ गया होगा। तो आज का सेशन यहीं पे समाप्त हुआ। अगर सेशन अच्छा लगा होगा तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। मिलते हैं फिर अगले सेशन में। जय हिंद।